सभी किसानों को नमस्कार। आज हम एक जो न्यू ग्राफ्टेड प्लांट है उसके बारे में बताएंगे आपको। न्यू ग्राफ्टेड प्लांट और जो पुराने ग्राफ्टेड प्लांट है उसमें क्या अंतर है, क्योंकि न्यू ग्राफ्टेड प्लांट हम अभी लगाए हैं, हमने आठ दस फरवरी के आसपास लगाए हैं, और जब ये पुराने हो जाएंगे, एक से दो साल पुराने, जब आपको देते हैं। तो न्यू ग्राफ्टेड प्लांट में एक दिक्कत होती है कि पत्ते सूखने की दिक्कत ज़्यादा होती है इसमें, क्योंकि जब ये हम ट्रांसपोर्टेशन से मंगवाते हैं तो इसमें क्या है कि इस पर किसी वाइब्रेशन से या वज़न पड़ने से या इसको जब कोरियर्स आते हैं तो उनको सही प्रकार से नहीं रखते कोरियर वाले। इस वजह से जो ऊपर का भाग है, ये भाग क्या है कि इसका ये हिल जाता है। जैसे ये है, ये ऊपर का भाग इतना, ये यहाँ से जो ग्राफ्टेड भाग है हिल जाता है। हिल जाने के कारण इसमें एक बार पत्ते आते हैं, पत्ते फिर सूख जाते हैं, जबकि नीचे का भाग है ये ग्रीन होता है। तो ये सूखने का एक ये सबसे बड़ा कारण भी है, पत्ते सूखने का कारण है, क्योंकि ऊपर का भाग जो हिल जाता है और नीचे का जो ग्रीन रहता है इसमें। और दूसरा कारण है ज़्यादा पानी देने से भी सूखता है। अगर ज़्यादा पानी देते हैं तो भी प्लांट सूख सकता है। और गर्मी से नहीं सूखते पत्ते ये। अगर आपने कोई केमिकल फर्टिलाइज़र या केमिकल पेस्टिसाइड यूज़ किया है कि किसी कहने पर, तो भी पत्ते सूख सकते हैं। इसलिए इसमें कोई भी केमिकल फर्टिलाइज़र, केमिकल पेस्टिसाइड कोई यूज़ नहीं करना है। तो ये जो प्लांट हमारे आप देख रहे हैं, हमारे भी पाँच से दस परसेंट प्लांट ख़राब होते हैं इसमें, न्यू ग्राफ्टेड प्लांट होते हैं। लेकिन ये जो प्लांट है, फिर इसके बाद हमने ये प्लांट हमारे ज़्यादा ख़राब नहीं हुए, क्योंकि हम इसमें organic करते हैं। हमने इसमें कोई भी केमिकल पेस्टिसाइड, केमिकल फर्टिलाइज़र नहीं डाला है। हम इसमें केवल जीवामृत डालते हैं, waste decomposer डालते हैं, जिब्रेलिक एसिड डालते हैं। तो आपको दिखाते हैं जो हम डालते हैं। इससे पहले ये हमारे एक ये एक साल पुराने प्लांट है, तो इसमें ये दिक्कत नहीं आती इतनी पत्ते सूखने की। ये प्लांट भी हम आपको दिसंबर में देंगे, आपको ऑनलाइन भेज सकते हैं दिसंबर, जनवरी, फरवरी में, तो और इसकी हाइट बढ़ेगी। तो इसको भी लगाए हमने करीब दो महीने के आसपास ही हो गए हैं। तो हमारा ये आप देख रहे हैं जो organic का हम यूज करते हैं ज़्यादातर, तो ये ये यूज करते हैं हम, या तो ये ये जो जीवामृत है इसको डालते हैं हम, जीवामृत को डालते हैं। ये waste decomposer है और ये है जिब्रेलिक एसिड। जो जिब्रेलिक एसिड है उसका अलग काम होता है, क्योंकि इसमें क्या है कि ठंडी खाद होती है। जिब्रेलिक एसिड डालोगे आप, इसमें ठंडी खाद होती है, इसमें किसी प्रकार की वो गर्म नहीं होती। कैसे कि इसको डालने का क्या है कि ये जैसे ये कंडे होते हैं, इसको कंडे या गोसे कहते हैं, तो आप ये ले लें जैसे ये है, और इसको आप पानी में डाल दें।
तो एक कंडे के लगभग पाँच लीटर पानी चाहिए, पाँच से सात लीटर पानी ले सकते हैं, उसमें डाल दें। जब आप ये आठ दस दिन का हो जाए इसमें पानी में, फिर इस पानी को निकाल के ये पानी ले पचास परसेंट पचास परसेंट सादा पानी लेके अपने प्लांट पर डाल सकते हैं। अगर आप स्प्रे करना है इस पानी का, स्प्रे भी कर सकते हैं। इसमें बहुत से माइक्रो न्यूट्रिएंट होते हैं और ये जो प्लांट गर्मी से बहुत से नहीं चल पाते गर्मी से, तो ये खाद डालोगे प्लांट चलेगा। तो ये waste decomposer है, waste decomposer का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। और इसको बनाने के लिए आप वीडियो पर जो वीडियो बनाया हुआ है मैंने उसमें देख सकते हैं। और ये जो waste decomposer है ये 200 लीटर का ड्रम है, इसमें हमने एक शीशी डाली हुई है और दो किलो गुड़ डाला हुआ है। और ये जीवामृत है, जीवामृत भी 200 लीटर का है, इसमें हमने 10 किलो गोबर, 10 किलो गोमूत्र और 2 किलो बेसन और 2 किलो गुड़ और बड़ और या पीपल या नीम की जो मिट्टी होती है वो डाली हुई है। फिर हम इसको प्लांट में डालते हैं। सभी जितने हमारे प्लांट होते हैं इसमें हम जीवामृत है, waste decomposer, जिब्रेलिक एसिड देते हैं। तो आप देख रहे हैं ये organic plant है। तो ये प्लांट है, ये हम आपको कोरियर से आपको दे सकते हैं। और ये आपको ये दूसरे भी हमारे प्लांट है जो अंजीर के हैं और अंजीर के हैं, नाशपाती के हैं और दूसरे आलू बुखारा है, आड़ू है, वही प्लांट है। तो अब आप अगर आपने संपर्क करना है तो मेरा व्हाट्सअप नंबर है nine four six seven five seven five seven two one पर आप मेरे व्हाट्सअप पर मैसेज कर सकते हैं। और हमारी जो बुकिंग है वो अगस्त से शुरू होगी, अगस्त से सितंबर से अक्टूबर नवंबर में आप करवा सकते हैं और दिसंबर के फर्स्ट वीक में आपको प्लांट देंगे। तो दोस्तों ये एक सेब के प्लांट की जानकारी थी। सभी को नमस्कार।